हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका BUSINESS दोस्त आशीष और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। रियल एस्टेट ब्रोकर का बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जहां पे अगर आप स्मार्ट तरीके से अपने खुद के दिमाग का इस्तेमाल करके अगर आप काम करते हो, अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो और बहुत सारे लोग अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। तो आज हम सर से इस बिज़नेस के बारे में जानकारी लेंगे कि कैसे ये बिज़नेस करना चाहिए। तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी स्वागत है हमारे ऑफिस में आए आप, धन्यवाद मैं कहना चाहता हूँ आपको।
हाँ, तो सर आप हमारे दर्शकों को थोड़ी जानकारी दीजिए कैसे ये बिज़नेस करना चाहिए।
ये जो रियल एस्टेट का बिजनेस है, ब्रोकर जीरो इन्वेस्टमेंट ये बिजनेस है। यहाँ पर आपको खाली कांटेक्ट चाहिए और जो जिस जगह में आप रहते हो उस जगह के आजू बाजू के जो कुछ मकान रह गए, दुकान किसका किराए पे देने का है, किसका घर किराए पे देने का है, ये सब जानकारी आपको चाहिए।
बराबर
और बहुत सारे ऐसे लोग रहते हैं कि जो बाहर से आए रहते हैं तो उनको वो जो मालिक है वो दे नहीं सकते, जान पहचान नहीं रहती किसी की, तो इसलिए वो ओनर उनको देते नहीं, तो वहाँ क्या करते हैं फिर ब्रोकर।
बराबर, जान पहचान नहीं रहती, बराबर। ब्रोकर के पास जाओ,
तो ये बहुत भारी बिजनेस है, जीरो इन्वेस्टमेंट है, इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जीरो से आप हीरो बन सकते हैं, ये ऐसा बिजनेस है।
बराबर। हाँ बराबर। तो सर अभी जैसा आपने कहा कि जैसे अगर कोई नया ही शुरुआत करता है ये बिज़नेस के, अभी थोड़े बहुत तो पहचान के लोग मिल जाएंगे, तो बाकी जैसे नेटवर्क बनाने के लिए कुछ मार्केटिंग वगैरह कैसे कर सकते हैं?
शुरू में आप खाली छोटे छोटे जो रहते वो आप करने के, मतलब किराए पे देना, ये वो पैसा उधर से कमाने का।
बराबर बराबर बराबर
housing.com, नो ब्रोकर है, मैजिक ब्रिक करके 99 एकड़ है, ये ऐसे जो ऐप है वहाँ पर क्लाइंट्स बहुत रहते हैं, तो वो पैकेज पर से परचेस करने का, प्रॉपर्टी अपने पास जितने उतना पोस्टिंग करने का।
बराबर। अच्छा, बराबर।
अगर कोई क्लाइंट रहता है उसको वो पसंद आए तो वो तुरंत हमको कॉल करता है। और जो कुछ <clears throat> broker charges रहता है वो 1 मंथ रेंट का रहता है, और कमर्शियल जो कुछ रहता है वो 1.5 महीने का रहता है ब्रोकरेज।
अच्छा,
तो अगर आपने महीने में 4 या 5 दुकान मतलब किराए पे दिया तो एक का पकड़ के चलो कि 20,000 रेंट है, तो वहाँ 30,000 रुपये आपको ब्रोकरेज मिलेगा।
बराबर बराबर। ब्रोकरेज मिलता है, बराबर
ऐसे 5 किया तो आपको 1.5 लाख रुपए मिलेगा। और अगर अपने होम जो घर रहता है रेंट पर दिया, 10,000 रेंट है घर का, तो 5 घर महीने में किराए पे दिए तो 50,000 वहाँ पे ही आपको मिल रहा है।
बराबर बराबर। और सर जैसा आप बता रहे थे पैकेजेस के बारे में, ये पैकेजेस के चार्जेस कितने होते हैं लगभग?
अभी मेरा जो पैकेज चालू है वो housing.com का है, वो 3 मंथ्स का 39,000।
अच्छा, 39,000।
प्लस GST। 99 एकड़ का भी सेम पैकेज है, वो भी कम रेट में 20,000 के आसपास वो पैकेज आता है। तो वहाँ से क्लाइंट हमको मिलते हैं।
क्लाइंट्स मिलते हैं वहाँ से।
पकड़ के चलो कि वो पैकेज लिया 3 महीने में 120 प्रॉपर्टी पोस्ट लेते। अगर 120 प्रॉपर्टी में से आपने 10 प्रॉपर्टी तो भी सेल आउट की, रेंट आउट की, तो वहाँ से आपको मिनिमम 2-3 लाख रुपए मिलेंगे मिनिमम।
बराबर बराबर। ये 40,000 पैसा आपका कभी वेस्ट जाता नहीं है।
नहीं जाता, पर उसके लिए वेस्ट जा सकता है, खाली उसको फॉलोअप वो सब चीज़ें जो ज़रूरत है वो करनी पड़ती है।
बराबर।
अगर वो प्रॉपर्टी सोल्ड आउट हुई ओनर की तरफ से तो वो दिक्कत आती है।
दिक्कत आती है तो मतलब पैकेज में थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करना ज़रूरी है।
अगर आप ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो आप इन्वेस्टमेंट ज़रूरी है। अगर आप थोड़ा थोड़ा कुछ कमाना चाहते हो, 5-10 हज़ार 20 हज़ार, तो पैकेज नहीं लिया तो भी चलेगा।
बराबर। तो भी चल सकता। मतलब जो अभी आपने बताया रेंट का, लगभग एक महीने का रेंट कमीशन पे लेते हैं, और अगर कोई परचेस और सेलिंग करता है तो यहाँ पे।
यहाँ पर कैसे रहता है, प्रॉपर्टी किसके पास है, मतलब अगर मेरे पास ओनर है तो 2% फ्रॉम ओनर, और क्लाइंट भी मेरा है तो वहाँ से भी 2% आप ले सकते हो।
अच्छा अच्छा
मतलब दोनों तरफ से आप 2-2% सेल के लिए ले सकते हो। अगर CR के आगे रहेगा तो 1% तक आता है।
अच्छा। अगर करोड़ में,
1 CR के आगे कुछ मतलब आपका रहेगा प्रॉपर्टी तो 1% वहाँ पर आपको मिलता है।
हाँ,
1 CR के नीचे रहेगा तो आपको 2%
1%, 2%। आज के तारीख में भी लोग 2% देते हैं, वैसे मिल जाता है उतना।
2% देते हैं 100। और एक चीज़ ऐसी है इसमें कि अगर ओनर आपके साइड से रहेगा या ओनर ने सपोज आपको प्रॉपर्टी दी कि बाबा ये मेरी प्रॉपर्टी है तो ये मेरे को सेल आउट करने के 20 लैक्स में, मेरा क्लाइंट है, मेरे क्लाइंट की requirement same as it is है और बजट का भी कोई इशू नहीं, तो वहाँ पर मैं ओनर मैनेज करके मैं उनको बता सकता हूँ कि बाबा आपको मैं 20 लैक्स पे करूँगा, मतलब जो कुछ रहेगा वो क्लाइंट 20 लैक्स देगी, आगे जितना भी रहेगा तो वो मैं लूँगा।
बराबर बराबर।
तो वहाँ आप 25 लाख भी बता सकते हो, 5 लाख आपके ही। ऐसा होता है, किया है हमने।
ऐसा भी होता है। अच्छा, मतलब जैसे ओनर को सिर्फ 20 लाख की उम्मीद है, और अगर
हाँ, और क्लाइंट का कुछ मतलब इशू नहीं है, 25 वो तैयार है 25 पे करने को, तो वो ऊपर के 5 लाख ओनर हमको देते हैं।
बराबर। थोड़ा सा मतलब मुझे थोड़ा इतना पता नहीं इसके बारे में कि जो ब्रोकर होता है उसको सेलर के साइड से बात करनी चाहिए या बायर के साइड से बात करनी चाहिए।
साइड दोनों की तरफ से, क्योंकि क्या होता है दोनों अपने ही रहते हैं हम।
बराबर। क्योंकि मैंने सर बहुत बार देखा है कि मतलब जितना मेरा एक्सपीरियंस है कि ब्रोकर लोग ज़्यादातर जो खरीदना चाहता है, चाहे वो किराएदार हो या फिर, क्योंकि उनकी तरफ से उनको कमीशन मिलने वाला रहता है, तो वो उनके तारीफ से रहते हैं और ओनर को थोड़ा सा रेंट वगैरह कम करने को लगाते हैं, मतलब ऐसा।
हाँ, उसके साइड से रहते हैं। हाँ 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 हाँ।
तो क्या ऐसा थोड़ा बहुत बायर का साइड लेना ज़रूरी है?
क्या रहता, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है। अगर मुझे एक फ्लैट पसंद आया, और उसका रेंट है 20,000, पर मेरा बजट है 18,000।
बराबर बराबर
तो वहाँ पर ब्रोकर ओनर को कन्विंस करता है कि सर फ्लैट, क्योंकि क्या रहता है मुझे 1 मंथ का कमीशन मिलने वाला रहता है, तो इसलिए मैं ओनर को कन्विंस करता हूँ कि सर प्लीज़ रेंट कम कीजिए, क्लाइंट अच्छा है, मैं कुछ भी बता देता हूँ आपको, क्लाइंट अच्छा है, ऐसा है वैसा है, मैं मतलब क्या बोलते हैं उसको, झाड़ पर चढ़ाता हूँ आपको, फिर आप बाद में रेंट कम करते हो और वो क्लाइंट फिर फिक्स हो जाता है।
बराबर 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 बराबर। आप अभी क्लाइंट के बारे में जो बता रहे थे, तो इसमें क्लाइंट का क्या वेरिफिकेशन वगैरह करना ज़रूरी होता है?
वेरिफिकेशन करना ज़रूरी रहता है। क्या रहता है, क्लाइंट कहाँ से आता है कहाँ से नहीं, उसके मतलब बैकग्राउंड क्या रहता है पता नहीं रहता। ऐसे बहुत सारे क्लाइंट रहते हैं कि जिनका बैकग्राउंड क्रिमिनल टाइप और फ्रॉड केसेस ज़्यादा, तो कैसे रहता है कि यहाँ पर ब्रोकर को पकड़ा ना ओनर को, बाबा रूम किसने दिया या जो कुछ शॉप है वो किसने दिया, तो इन्होंने दिया ब्रोकर ने।
अच्छा। बराबर।
तो वहाँ पर आपको पुलिस वेरिफिकेशन करना ज़रूरी है, रेंट एग्रीमेंट उसका पूरे डिटेल्स आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि ओनर ब्रोकर को देख के अपना जो कुछ है वो देता है, क्लाइंट को देख के नहीं देता।
ये क्या नहीं। बराबर
तो ये पूरी जिम्मेदारी ब्रोकर की रहती है। और ऐसे बहुत सारे रहते हैं, पकड़ के चलो कि स्पा सेंटर, स्पा सेंटर ये एजेंट थ्रू क्या बोलते हैं उसको लेते।
बराबर। अच्छा अच्छा।
इस वक्त क्या होता है कि वो स्पा करके हमको बोलते हैं कि हमारा स्पा है, आयुर्वेदिक मसाज है ये, पर बाद में थोड़े दिन के बाद क्या होता है पुलिस की रेड गिरती है तो वहाँ पता चलता है कि ये गलत काम, और उस टाइम फिर पुलिस ब्रोकर को ही पकड़ के लेके जाती है।
बराबर। ब्रोकर को पकड़ती है। बराबर।
तो ये ख्याल मतलब क्या बोलते हैं उसको, ध्यान देना ज़रूरी है।
इस चीज़ का ध्यान देना चाहिए।
अगर आप बिजनेस में नए हैं तो 1 मंथ रेंट मुझे कमीशन मिलना ही चाहिए, ये बात बहुत गलत है। तो क्लाइंट कैसे रहता है, उनकी परिस्थिति जो रहती है वो उतनी अच्छी नहीं रहती, तो वहाँ निगोशिएबल होना ज़रूरी है। अगर हाफ तो हाफ, चलो आपकी इच्छा जो चाहिए वो, ऐसा काम मैंने किया है, सामने वाले के नहीं रहेगी तो जितना चाहिए मतलब वो दे दो, पर हमारे पास से रूम ले लो।
बराबर बराबर बराबर।
एक बार नाम हुआ तो बाद में ऑटोमेटिक आपको 1 मंथ रेंट आपको मिलेगा ही।
सर मैं जितना मुझे पता है कि कुछ लोग बिल्डर के लिए काम करते हैं, ब्रोकर लोग, तो वो क्या सिस्टम रहता है?
हाँ, वो उसे बोलते हैं अंडर कंस्ट्रक्शन, यूसी।
अच्छा
अंडर कंस्ट्रक्शन में जो काम करते हैं वो ब्रोकर ही रहते हैं। तो अगर कोई क्लाइंट रहता है तो उसको प्रॉपर्टी नहीं खरीदनी हो तो वहाँ पर एक ब्रोकर रहता है कि उसके थ्रू वो, हाँ, तो उसके थ्रू वो प्रॉपर्टी परचेस करता है अंडर कंस्ट्रक्शन, जिसका कंस्ट्रक्शन चालू है, बाद में 2 साल के बाद पोजीशन, 3 साल के बाद।
अच्छा, बिल्डर के पास। अच्छा
तो उस वक्त जो क्लाइंट रहता है उसके पास से कमीशन नहीं रहता अंडर कंस्ट्रक्शन में, वो कमीशन देता है बिल्डर।
अच्छा। बिल्डर, अच्छा।
और वो डिपेंड है आप कितना क्लाइंट, जैसे ज़्यादा क्लाइंट दोगे वैसे परसेंटेज बढ़ेगी। मिनिमम अभी चालू रेट है 2.5%, 2% एक घर या शॉप के लिए।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
अगर आप 5 क्लाइंट देते हो तो उनका 3.5% आपको देते हैं। अगर आप 6-10 क्लाइंट देते हो तो आपको 3.8% देते हैं।
अच्छा।
तो ऐसा बढ़ते बढ़ते जाता है। आप जितने क्लाइंट दोगे उतने परसेंटेज बढ़ जाते हैं अंडर कंस्ट्रक्शन में
और मतलब यहाँ पे आप सिर्फ एक ही बिल्डर के लिए काम करते हो और उसका जितना फ्लैट से वो बेचने का, उसके काम करने का उसको, तो ये तरीका कैसा है, मतलब आपका क्या एक्सपीरियंस है इसके बारे में ये काम?
काम करने का।
क्योंकि अच्छा।
अच्छा काम है, अच्छी चीज़ है। यहाँ पर क्लाइंट को कमीशन देना नहीं पड़ता, तो उसकी वजह से क्लाइंट आते हैं हमारे पास।
बराबर।
अभी रीसेल में हम गए तो क्लाइंट को भी 2% और ओनर को भी 2%। अंडर कंस्ट्रक्शन में खाली बिल्डर ही देता है। और एक चीज़ मैं आपको ज़रूरी कहना चाहता हूँ कि ये जो ब्रोकर है, अगर आप दूसरे ब्रोकर के साथ काम करते हो, अपनी प्रॉपर्टी शेयर करते हो, तो वो प्रॉपर्टी ओनर आपके साइड से चाहिए।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
मतलब ऐसे बहुत बार हुआ है कि मैंने प्रॉपर्टी दूसरे एजेंट को दिखाई, क्लाइंट आया, क्लाइंट के साथ दिखाया, बाद में वो ब्रोकर डायरेक्टली ओनर को कांटेक्ट करता है कि ये प्रॉपर्टी मुझे दे दो, मतलब मेरे पास क्लाइंट है, मैं ये करना चाहता हूँ।
अच्छा।
तो इस चीज़ में ओनर और ये सब फॉलोअप बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ ऐसी रहती है कि क्लाइंट भी कभी कभी नहीं करते ही है ऐसा कि अगर मैंने प्रॉपर्टी दिखाई, मेरे ऑफिस से दूर प्रॉपर्टी एक 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर, तो हर वक्त मैं जा नहीं सकता।
बराबर।
तो उस टाइम क्या रहता है, वो पता रहता है क्लाइंट को कि ये दूर से आता है, वो क्या करता है, देखता है प्रॉपर्टी, बाद में ओनर का नंबर फाइंड आउट करता है और ओनर को डायरेक्ट अप्रोच करता है। ऐसा मेरे साथ बहुत बार हुआ है।
बराबर।
पर ओनर का मेरा अच्छा है, इसलिए ओनर मेरे को तुरंत इमीडिएटली कॉल करते हैं कि तुम्हारा जो क्लाइंट है उसका मेरे को फ़ोन आया था, या वो मेरे को बोल रहा था कि डायरेक्ट मेरे को दो, ब्रोकर को मत बताओ। ये चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
बराबर। तो इसके लिए क्या करना चाहिए?
ओनर का फॉलोअप और ओनर को कन्विंस इतना करना है कि अगर ऐसा कोई आपको अप्रोच करे तो तुरंत हमको बता देना।
बराबर।
तो ये सब ओनर के ऊपर डिपेंड है।
बराबर। सर, हमारे जो नवयुवक ये जो बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं और इसमें सफ़ल होना चाहते हैं, क्या आप उनको कोई मैसेज देना चाहोगे?
ज़रूर मैं पक्का दूंगा। ये बिज़नेस बहुत अच्छा है, zero investment business है। तो इस चीज़ में आपको खाली ध्यान रखना है कि सुबह से लेके शाम तक आप प्रॉपर्टी आप कलेक्ट करना हो, क्लाइंट कैसे मैं नए तरीके से क्लाइंट में अप्रोच करूँ, कैसे नए तरीके से मेरे पास क्लाइंट आए, तो इस पर ध्यान देना ज़रूरी है सब जन ने।
बराबर। बराबर।
प्रॉपर्टी ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास होनी चाहिए, तो इसका इफेक्ट आज नहीं तो कल, ये महीने में नहीं हुआ तो अगले महीने में भी नहीं होने वाला, तो ऐसा नहीं रहता।
बराबर।
अभी 2 महीने से मेरे 4 या 5 ही क्लाइंट हुए, तो मैं शांत नहीं है, मैं फिर से काम कर रहा हूँ। मतलब ये कभी तो भी ऐसा साल में 2-3 महीना शांत रहता है तो टेंशन नहीं लेने का, काम अपना काम जैसे पहले चल रहा था वैसे ही शुरू करने का।
बराबर, बड़ी डील हो गई तो सब कवर हो जाता है इसमें।
हाँ, एक डील हो गई तो आपका पूरा साल का कवर हो जाता है, तो टेंशन नहीं लेने का। 1 महीना नहीं हुआ, 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना नहीं हुआ तो भी आपकी एक डील पूरे साल का आपको कवर करवा देती है।
तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे व्यूअर्स को इतना डिटेल में समझाया।
धन्यवाद सर।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए बिजनेस आइडिया के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों एंड टेक केयर।